सो, सबसे पहले हम बात करेंगे bajaj finance के बारे में। अगर हम आज के दिन की बात करें तो एक फ्लैटिश परफॉर्मेंस, पिछले एक मंथ की बात करें तो ग्यारह साढ़े ग्यारह परसेंट की तेजी। अगर हम पिछले सिक्स मंथ की बात करें तो आज भी ये स्टॉक टॉप लेवल से लगभग आपको 10 से लेके 12% तक की गिरावट देखने को मिल जाएगा। और बीच में ये गिरावट एक टाइम पे नियर बाय हमें 18 से लेके 20% तक भी देखने को मिला था। मतलब एक टाइम पे स्टॉक साढ़े छह हजार के लेवल को भी ब्रेकआउट दे दिया था, मतलब ब्रेकडाउन दिया था और स्टॉक 6200 तक भी आए थे। और उसके बाद जो स्टॉक ने तेजी दिखाई एक तरफा बहुत ही कमाल की रैली दिखाया था और ऐसा लगा था कि ये तेजी अब ऐसे ही कंटिन्यू रहने वाले और जहां से स्टॉक गिरा है 8000 और 8200 के लेवल से, शायद से उस लेवल तक भी स्टॉक एक तरफा तेजी दिखा सकता है, वो भी कंपनी के नंबर आने से पहले। बट अनफॉर्चुनेटली कि इस तेजी को ये स्टॉक सस्टेन नहीं कर पाए और उस तेजी में थोड़े से शॉर्ट टाइम के लिए हमें फुल स्टॉप लगते हुए देखने को मिला। और इस तेजी में रुकावट के पीछे का रीजन भी आपको बताया कि पिछले हफ्ते इस कंपनी में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट था और वो इवेंट था कि कंपनी के क्वार्टर फोर के बिजनेस अपडेट, और उसमें कंपनी के एक ऐसे पैरामीटर है जिसमें थोड़े से उनकी ग्रोथ में थोड़े से डाउनफॉल थे या थोड़े से म्यूटेड ग्रोथ थे, जिस पॉइंट के चलते इस तेजी में थोड़े से हमें रुकावट बनते हुए देखने को मिला, फिर फुल स्टॉप लगते हुए देखने को मिला। और वो पॉइंट भी आपको बताया कि कंपनी के जो न्यू लोन बुक ग्रोथ होता है उसमें थोड़े से हमें म्यूटेड ग्रोथ देखने को मिला या फिर बोल सकते हो एक नॉर्मल ग्रोथ देखने को मिला। और ऐसे और उसके पीछे का रीजन भी मैनेजमेंट ने मेंशन किया कि हाल ही में जो आरबीआई ने इनके दो मेन प्रोडक्ट के ऊपर, अगर हम इंस्टामार्ट की बात करें और ई कॉम की बात करें, उनके ऊपर जो उन्होंने आरबीआई ने जो रेस्ट्रिक्शन लगाए थे, सो उसी के चलते कंपनी के जो न्यू लोन बुक है उसमें हमें ज्यादा ग्रोथ नहीं देखने को मिला, सिर्फ और सिर्फ 4% की हमें ग्रोथ देखने को मिला था। तो उसी पॉइंट के चलते थोड़ा बहुत इस तेजी में हमें फुल स्टॉप लगते हुए देखने को मिला। सो bajaj finance की बात करें तो आज के दिन इस कंपनी में दो इंपॉर्टेंट न्यूज निकल के आए। उसमें से पहला न्यूज की अगर हम बात करें तो एक जिसके चलते आज के दिन स्टॉक फोकस में था और वो है आपको पता कि bajaj finance, bajaj finance का जो एक सब्सिडरी कंपनी है जो बजाज हाउसिंग फाइनेंस, जो कि बहुत ही पॉपुलर है और बहुत ही बोल सकते हो न्यूज बेस्ड बन चुकी है ये न्यूज। तो हाल ही में आपने देखा होगा कि इनके बहुत चर्चे हो रहे थे कि इनके बाजार में आईपीओ आ सकता है। सो उसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज उन्होंने पब्लिश किया कंपनी के मैनेजमेंट ने कि bajaj finance के आईपीओ आएगा या फिर नहीं आएगा, अगर आएगा तो कब आएगा, किस साल में आएगा। इस चीज को कंसिडर करने के लिए उन्होंने 24 अप्रैल को एक बोर्ड मीटिंग रखे हुए, आप देख सकते हो कि उनमें ये डिस्कस होगा कि bajaj finance house, Bajaj housing finance का क्या इनके आईपीओ आएगा, अगर आएगा तो कब आएगा, क्या सितंबर दो हजार, अ, पच्चीस तक जो इनके लास्ट डेट है कि अब तब तक ये आईपीओ लेके आएंगे, उससे पहले आएगा, ये सारी चीजें आपको इस, इसी मंथ 24 अप्रैल को देखने को मिल जाएगा। तो इसके चलते आज के दिन स्टॉक थोड़ा बहुत फोकस में बना हुआ था। ऑब्वियसली अगर bajaj finance के आई-, बजाज हाउसिंग फाइनेंस के अगर आईपीओ आता है तो इनकी सब्सिडी कंपनी, तो bajaj finance को भी आप बोल सकते हो एक अच्छे खासा हमें बेनिफिट मिलते हुए देखने को मिल जाएगा। Then अगर हम बात करें दूसरे न्यूज की तो एक ब्रोकरेज हाउस के साइड से, तो आईसीआईसीआई सिक्योरिटी की बात करें तो उनको ऐसा लगता है कि जो स्टॉक में एक तरफा तेजी आपको पिछले आ, कुछ दिनों में देखने को मिला था, एक हफ्ते दो हफ्ते में, वो तेजी अभी भी कंटिन्यू, मतलब वो मोमेंटम अभी बना हुआ है। और आप चाहो तो bajaj finance को इस टाइम पे, इस करंट लेवल पे बाय करके चल सकते हो और आने वाले टाइम में स्टॉक आपको साढ़े आठ हजार तक भी जाते हुए आपको देखने को मिल सकता है। और उसके पीछे का रीजन उन्होंने मेंशन किया, जो bajaj finance की जो ग्रोथ रहा है अभी तक वो बहुत ही कमाल के रहा है और आने वाले टाइम में भी उनको ऐसा लगता है कि अगर हम एसेट अंडर मैनेजमेंट की बात करें तो वो थर्टी नियर बाय थर्टी परसेंट की सीएजीआर से वो एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं। और बाकी रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो वो भी लगभग 19 से लेकर 20 परसेंट की सीएजीआर से 2024 से लेकर 2026 तक आपको ग्रो करते हुए आपको देखने को मिल सकता है। तो ऑब्वियसली अगर ये सारे डेटा ग्रो करेगा तो स्टॉक प्राइस भी अल्टीमेटली आपको अच्छे करते हुए आपको देखने को मिल सकता है। सो bajaj finance की बात करें ओवरऑल अगर हम इस कंपनी की बात करें तो कंपनी बहुत ही शानदार है, बट इतना जरूर है कि जो थोड़े से अभी भी जिन्होंने बाइंग किया इस, इस बुल मार्केट के बाद 2022 में, तो उन, उनके लिए थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग इसने परफॉर्मेंस दिखा है। जो एज अ पुराना इन्वेस्टर कोविड से पहले इन्वेस्टमेंट किया होगा, यानी कि पांच साल पहले, उनके पास आज भी 140% की प्रॉफिट है। लेकिन जिन्होंने हाल ही में दो साल ढाई साल पहले, जो कि दो साल ढाई साल भी देखा जाए तो एक अच्छे टाइम माना जाता है, उसके कंपेयर में bajaj finance ने एक कंसोलिडेशन ही दिखा है। आठ हजार पे आता है, फिर सस्टेन नहीं कर पाते, फिर गिरावट, मतलब पिछले दो साल से स्टॉक इस ऐसे कंसोलिडेशन दिखा रहे हैं, जो एक डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस तो जरूर है। और आपको मैंने एक चीज पहले ही बोल चुका हूँ, अगर आप किसी भी ब्लू चिप कंपनी को उठा के देख लो, हंड्रेड में से 99 आपको ब्लू चिप स्टॉक ऐसे देखने को मिलेगा, जो कि अगर आप उसके पांच साल की ग्राफ निकालोगे तो पांच साल में से वो ब्लू चिप स्टॉक आपको तीन साल चार साल आपको कंसोलिडेशन में देखने को मिलेगा। और उसके बाद एक, एक साल या सिक्स मंथ एक ऐसे तेजी आएगा, जितना आप एक्सपेक्ट करते हो उससे ज्यादा वो आपको रिटर्न बना के दे देगा। तो bajaj finance भी ऐसे ही कंपनी है, चार पांच लाख करोड़ की मतलब मार्केट कैप है और अपने सेक्टर का ये लीडिंग कंपनी है। और फाइनेंस सेक्टर बहुत बड़ा सेक्टर है और आने वाले टाइम में हमारे जिस प्रकार की पॉपुलेशन है तो डेफिनेटली ये फाइनेंस सेक्टर रहने वाले और इसमें bajaj finance आपको और भी अच्छे करते हुए आपको देखने को मिल सकता है। तो bajaj finance के अभी सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें तो कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर, क्योंकि हमने तो बिजनेस अपडेट को देख लिया, वो इतने बाजार को खास नहीं लगे, सिर्फ एक पॉइंट के चलते, वो न्यू लोन बुक की ग्रोथ के चलते। बट एक्चुअल जो नंबर आएगा वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। अगर उन चीजों में कंपनी ने प्रोविजन, उसके बाद gross NPA, net NPA, net profit, अगर ये सारी चीजें अच्छी दिखा दी तो डेफिनेटली एक्चुअल जब ट्वेंटी फाइव, पच्चीस तारीख को नंबर आएगा, शायद उस नंबर को बाजार जरूर अप्रिशिएट कर सकता है। अगर मान लो अप्रिशिएट ना करे, नंबर के बाद हमेशा bajaj finance stock में गिरावट ही होता है, तो अगर मान लो इस बार भी गिरावट होता है तो कोई बात नहीं, फिर से स्टॉक आपको अच्छे प्राइस पे या फिर अच्छे डिस्काउंट में मिल सकता है, जो कि पिछले ढाई साल से स्टॉक ऐसे ही दिखा रहे हैं नंबर के आसपास, मतलब जब भी नंबर आते हैं स्टॉक में मैक्सिमम टाइम नंबर के बाद गिरावट ही आता है, क्योंकि लीडिंग कंपनी है ना, तो लीडिंग कंपनी के ऊपर कुछ ज्यादा ही उम्मीद लगाया जाता है और उस उम्मीद को अगर फुलफिल नहीं कर पाता है तो स्टॉक में एक छोटा मोटा प्रॉफिट बुकिंग आ जाता है। तो अगर फिर से स्टॉक अगर मान लो साढ़े सात हजार के नीचे आता है, साढ़े छह हजार पे, तो और आपके लिए अच्छा है तो आप भी चाहो तो और भी थोड़ा बहुत क्वांटिटी या फिर किसी ने अगर अभी तक फ्रेश बाई नहीं किया, साथ ही स्टॉक आपको फिर से अच्छे खासा मौका दे सकता है। अगला स्टॉक की बात करें तो Varun beverage limited. So Varun beverage की बात करें तो आज के दिन दो से लेकर ढाई परसेंट की गिरावट, बट शुरुआत में एक टाइम की गिरावट नियर बाय हमें चार परसेंट तक भी देखने को मिला था, फिर उसके बाद थोड़े बहुत स्टॉक में रिकवरी देखने को मिला। तो सबसे इंपॉर्टेंट स्टॉक में गिरावट क्यों हुआ, क्योंकि अगर आप इस स्टॉक के पिछले पांच दिन की परफॉर्मेंस को देखोगे, स्टॉक पिछले डेढ़ मंथ से इस चौदह सौ के रेंज में कंसोलिडेशन कर रहा था। उसके बाद एक ऐसी स्थिति है, सिर्फ एक न्यूज के चलते कि पेप्सिको ने इंडिया में और भी अपना इन्वेस्टमेंट इंक्रीज किया लगभग तेरह सौ, बारह सौ, तेरह सौ करोड़ के आसपास। तो पेप्सिको के लिए अगर कोई भी अच्छी न्यूज होता है तो डायरेक्टली वो वरुण बेवरेज के लिए भी अच्छी न्यूज होता है। तो स्टॉक में रॉकेट बना, अपने ऑल टाइम हाई के आसपास गए और फिर स्टॉक में गिरावट आया। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, दो दिन से स्टॉक गिर क्यों रहा है और आज के दिन स्टॉक में इतने बड़ी मतलब इतने हैवी गिरावट क्यों देखने को मिला? तो बहुत सिंपल है दोस्तों, कंपनी के टेक्निकल। अगर आप कंपनी के टेक्निकल को देखोगे तो ये रहा, इससे पहले जो उसने लेवल अचीव किया था नियर बाय पंद्रह सौ साठ के आसपास, और स्टॉक उसी के आसपास गए। दो दिन ट्राई किया इस ऑल टाइम हाई को ब्रेक करने की, ब्रेक नहीं कर पाए। आज भी ब्रेक करने, मतलब ब्रेक करने की कोशिश किया, फिर भी ब्रेक नहीं कर पाए। रेसिस्टेंस फेस किया और ऑलरेडी स्टॉक टॉप पे, तो उस लेवल से थोड़ा बहुत करेक्ट देखने को मिला। तो इससे कोई भी पैनिक करने की जरूरत नहीं, बल्कि इससे खुश होना चाहिए अगर स्टॉक और भी ज्यादा गिरे, क्योंकि इस स्टॉक के सबसे बड़े प्लस पॉइंट भी बोल सकते हो और नेगेटिव पॉइंट भी बोल सकते हो कि भाई स्टॉक ज्यादा मौका देते ही नहीं है। अगर आप सिक्स मंथ पे भी देखोगे तो ये भी ब्लू चिप ही कंपनी है, दो लाख करोड़ के मार्केट कैप है। बाद इसके परफॉर्मेंस को देखोगे तो मिड कैप से भी अच्छे बना के देता है, क्योंकि इसके बिजनेस बड़ी कंसिस्टेंसी रहती है। छह मंथ वाले के पास भी फिफ्टी सिक्स परसेंट की प्रॉफिट है और देख सकते हो कि टॉप पे जाके उसने हर्डल फेस किया। साल भर की बात करें वन जीरो फाइव परसेंट की और पांच साल की तो हजार परसेंट की। और इसकी सबसे बड़ी चीज है कि इसके बिजनेस कंसिस्टेंसी, हर बार कंपनी अच्छे नंबर दिखाता है, हर मतलब जितना बाजार एक्सपेक्ट करता है ऑलमोस्ट उतने कंपनी नंबर दिखा देता है, जिसके चलते स्टॉक में गिरावट बहुत ही रेयर देखने को मिलता है। ऐसा नहीं कि स्टॉक गिरता नहीं है, बट आपको पता है कि ब्लू चिप कंपनी और ऊपर से कंसिस्टेंसी कंपनी, तो पास रिकॉर्ड निकाल के देखा जाए तो सिर्फ कोविड को छोड़ के इसने जब जब करेक्शन दिखाए सिर्फ दस परसेंट, बारह परसेंट, पंद्रह परसेंट या एटीन परसेंट। तो कभी भी अगर स्टॉक में दस, बारह, ग्यारह परसेंट गिरावट आपको मिलता है तो आप एक स्टॉक में से चाहो तो अपना इन्वेस्टमेंट शुरुआत करके चल सकते हो। अच्छी कंपनी है, किसी ने एंटर किया होगा वो भी अच्छे, जिन्होंने अभी टॉप पे बाय किया होगा इस दो दिन के बीच में, वो भी लंबी आदमी के बने रहोगे तो ये तो बहुत ही कंसिस्टेंसी वाला स्टॉक है, आपके पोर्टफोलियो को बहुत ही मैनेज बना के, बहुत ही बैलेंस बना के रखता है। अगर और आपको डीप मिले तो अगर आप चाहो तो और भी थोड़ा बहुत एकोमोडेट कर सकते हो। अगला स्टॉक की बात करें तो KPI green energy limited. So KPI green की बात करें तो बड़ी दमदार कंपनी है, बहुत ही शानदार कंपनी है, लेकिन बहुत ही रिस्की भी कंपनी है। सो आज के दिन की बात करें तो मैंने सोचा भी नहीं था कि आज के दिन में स्टॉक में सर्किट लग सकता है। तो आप देख सकते हो कि पहले ट्रेडिंग हुआ, फिर ट्रेडिंग के साथ स्टॉक में तेजी, फिर लास्ट मोमेंट में सर्किट लग ही चुका है। तो सर्किट के पीछे का रीजन क्या है? तो अभी तक तो दोस्तों ऐसा कोई ऑफिशियल न्यूज है नहीं, तो मुझे लगा भी नहीं था कि आज के दिन सर्किट लग भी सकता है, क्योंकि इस हफ्ते कंपनी को कोई भी एक भी ऑर्डर मिला नहीं, जो कि हर बार हर हफ्ते कंपनी को कुछ ना कुछ ऑर्डर, चाहे कंपनी को हो या फिर कंपनी की कोई अगर और सब्सिडरी कंपनी हो, उससे रिलेटेड भी कुछ ना कुछ ऑर्डर कंपनी को मिलते रहता है। हो सकता है कि ये जो सर्किट लगा है कुछ बाद में भी न्यूज निकल के आ सकता है। सो kpi ग्रीन की बात करें, अच्छी बात है सबसे पहले कि भाई जो 1900 के लेवल से गिरा था स्टॉक एक टाइम पे 20-22% बहुत अच्छा खासा रिकवरी किया। और पहले बोल चुका हूँ जब यहाँ पे था तब कवर किया, जब इसने सोलह सौ सत्रह, सत-, साढ़े सोलह सौ को ब्रेक कर दिया और कम, हर कंपनी के नंबर आना शुरू हो गए, तब एक पॉइंट बोल दिया अब स्टॉक कितना भी भाग जाए as a fresh buy ignore करो तब तक जब तक कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर ना आए। हमें ये अच्छा लगता है कि भाई सर्किट देखो हाथ से छूट रहा है, पर आपको ये नहीं पता कंपनी के नंबर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा हर कंपनी के लिए, और इसके लिए तो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। उसके पीछे का दो मेन रीजन है। एक तो पिछली बार जो नंबर इसने दिखाए थे क्वार्टर थ्री में बहुत ही किलर, बहुत ही कमाल के, आप देख भी सकते हो यहाँ पे मतलब 330 करोड़ के सेल्स, और उसी के साथ नेट प्रॉफिट को भी देखोगे तो ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे नियर बाय बहुत अच्छा खासा जंप दिखाया इसने, 50-60% की ग्रोथ, बहुत कमाल की ग्रोथ दिखाया। तो क्या इस बार की कंपनी 400 करोड़ के सेल्स दिखा पाएंगे, उसके बाद नेट प्रॉफिट नियर बाय 70-80 का होना चाहिए, तभी जाके इस नंबर को बाजार अप्रिशिएट कर सकता है। और मान लो बाजार के उम्मीद के हिसाब से बहुत खराब नंबर दिखाते हैं, तो आपको पता ही है जो स्टॉक आपको साल भर में 500%, 5 साल में साढ़े सात हजार परसेंट रिटर्न बना के देगा, और वो भी स्टॉक ऑलमोस्ट टॉप पे पहुंच ही चुका है, तो एक हेल्दी गिरावट भी आ सकता है। तो इसलिए जिनके पास है, जिन्होंने लोअर लेवल पे बाय किया होगा, पंद्रह सौ जब चौदह सौ पे आया था, कितने बार कवर किया, अभी इतना ही कहना चाहूँ, अभी फिलहाल इग्नोर करो, बाजार है हमेशा मौका आपको देता रहेगा। अच्छे नंबर आए, हाँ अच्छे नंबर आए, देखो बहुत अच्छे हैं, तो सर्किट पे स्टॉक सीधा 2000 को ब्रेक करके 2500 के ऊपर भी जा सकता है। और सेम वैसा वैसा बहुत खराब नंबर आए तो सीधा लोअर सर्किट लग के स्टॉक सीधा बोल सकते हो कि 1500 को ब्रेक करके 1200 तक भी आ सकता है, क्योंकि छोटी कंपनी है ना, इसी प्रकार से चलते, तभी तो 5 साल में 7000%, साल भर में 500% की प्रॉफिट बना के दिया। सेम वैसा वैसा नंबर अच्छा है तो रॉकेट बनेगा, नंबर खराब आया तो लोअर सर्किट भी लग सकता है। तो इसलिए फ्रेश बायर और सेफली जाना है तो क्वार्टर फोर के नंबर तक रुक जाओ। नंबर को आ जाना है दोस्तों, नंबर बहुत रोल प्ले करते हैं, बहुत मतलब बहुत। जब नंबर आएगा तब मैं आपको बताऊंगा डिटेल में क्यों नंबर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो नंबर तक रुक जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता, 1700 की जगह हम 2000 पे खरीद लेंगे, वो आपके लिए बहुत ही सेफेस्ट ऑप्शन रहेगा। बट कंपनी के अंदर बहुत पोटेंशियल है कि फ्यूचर में कंपनी यहाँ से भी 10 गुना 20 गुना बड़ी बनने की क्षमता रखते हैं, उतना पोटेंशियल हमें कंपनी के बिजनेस के अंदर देखने को मिल जाता है। आखिरी स्टॉक की बात करें तो कामधेनु वेंचर लिमिटेड, अगर हम आज के दिन की बात करें तो एक परसेंट साल भर में 17% की तेजी, मैक्सिमम की बात करें 2023 में शुरुआत हुआ उस तब से लेके 100%। सो कंपनी की बात करें तो हाल ही में इस कंपनी ने वन टू फाइव का स्प्लिट का अनाउंसमेंट किया, तो जिसके पास है उनके लिए गुड न्यूज है और आपके पास है नहीं तो स्प्लिट के चलते, बोनस के चलते किसी भी स्टॉक में मत जाना, अच्छे स्टॉक के साथ बने रहोगे तो इस प्रकार के कॉर्पोरेशन आपको उन अच्छे स्टॉक में फ्यूचर में देखने को मिल सकता है।